नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल nayan gk world में। आज हम देखने वाले हैं भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैलियाँ, indian classical dance style से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये जो क्वेश्चंस है इंपॉर्टेंट होने के साथ साथ सेलेक्टेड भी है, इसीलिए आप वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और यूं ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मोहिनी अट्टम नृत्य रूप का विकास निम्नलिखित में से किस राज्य में हुआ? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केरल। तो मोहिनी अट्टम नृत्य रूप का विकास किस राज्य में हुआ? केरल। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B, Andhra Pradesh. यदि आपको क्वेश्चंस के आंसर्स पता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए और अपना स्कोर चेक कीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक उत्तर भारत का नृत्य है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा option A, Kathak. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कथकली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A, Kerala. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न नृत्य शैलियों में से किसका उद्गम पूर्वी भारत से हुआ? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D, Manipuri. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश का क्लासिकल नृत्य कौन सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कुचिपुड़ी। सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड है, इसीलिए आप सारे क्वेश्चंस के नोट्स बना के रखिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य देव नृत्य है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टॉपिक से एक या दो क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करें तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कुचिपुड़ी। चाहे हम एसएससी की बात करें, रेलवे की बात करें, हर एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य भारतीय नृत्य है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य भारतीय शास्त्रीय रूप कौन सा है? बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D Manipuri. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय शास्त्रीय नृत्य की सबसे प्राचीन शैली कौन सी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा option C Bharatanatyam. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नृत्य में गरीबों की कथकली नाम से किसे जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ओटन तुल्लन। इंपॉर्टेंट है, तो गरीबों की कथकली नाम से किसे जाना जाता है? ओटन तुल्लन। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नृत्य का संबंध देवदासी परंपरा से है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C Mohiniyattam. Video को बिना स्किप किए अंत तक देखिए। नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नृत्यों में से एकल नृत्य नहीं है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D Odissi. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शास्त्रीय नृत्य नहीं है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा option C garba. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने किस शास्त्रीय नृत्य को पुनर्जीवित करके उसे केरल के अतिरिक्त बंगाल में भी लोकप्रिय बनाया? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B Kathakali. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस शास्त्रीय नृत्य में मुखौटे का प्रयोग किया जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B Kathakali. कथकली में मुखौटों का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मुखौटा नृत्य का संबंध किस शैली से है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A Kathakali. Next question देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सदीर किस नृत्य शैली का प्राचीन नाम है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C Bharatanatyam. Next और आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शास्त्रीय नृत्य शैली देवदासी परंपरा की विरासत नहीं है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मणिपुरी। इसी प्रकार की वीडियो को देखने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। मेरे चैनल पर सत्रह सौ से भी ज़्यादा वीडियोज़ है, आप उन वीडियोज़ को वॉच कीजिए। डेफिनेटली आपके जितने भी आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसमें आपको सफलता मिलेगी। वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए धन्यवाद।